नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है नौ मार्च, दिन शनिवार। खबरें को बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar की गाड़ियों में अब नहीं चलेगी Stylish number plate. प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा I T park बनकर हुआ तैयार। Bihar में शपथ पत्र पर होगी जमीन की रजिस्ट्री। Bihar में रोजगार मेले में सैकड़ों पदों पर होगी बहाली। बेस्ट अभिनय के लिए नॉमिनेट हुए Manoj Bajpayee का इस एक्टर से मुकाबला। Patna Lucknow Vande Bharat train इस रूट से होकर भी गुजरेगी। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में दूसरे दिन भी दिखा भारत का दबदबा। अब चले बढ़ते हैं अब तक के पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बी एस सी नर्सिंग कोर्स कर चुके अभ्यर्थियों के लिए सुनहरा अवसर। बी एस सी नर्सिंग कोर्स और उससे संबंधित नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन प्राप्त कर चुके अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल इन अभ्यर्थियों के लिए संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यू पी एस सी द्वारा उन्नीस सौ तीस पदों पर भर्ती निकाली गई है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website U P S C online dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया सात मार्च से ही शुरू है और आवेदन करने की आखिरी तारीख सत्ताईस मार्च है। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा अठारह से तीस वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इसमें छूट दिए जाएंगे। इस भर्ती के लिए आपसे आवेदन शुल्क के रूप में पच्चीस रुपए लिए जाएंगे। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी और सटीक जानकारी के लिए आप इसके अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को देख सकते हैं। Bihar की गाड़ियों में अब नहीं चलेगी Stylish प्लेट नंबर। Bihar की गाड़ियों में अब Stylish number plate नहीं चलेगी। इसको लेकर पर, इसको लेकर परिवहन मंत्री विजय चौधरी ने विभाग में निरीक्षण के बाद आदेश दिए हैं। एच एस आर पी number को अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं गाड़ी के नंबर प्लेट से छेड़छाड़ करने पर जुर्माना वसूला जाएगा। दोबारा पकड़े जाने पर वाहन को जब्त किया जा सकता है। नंबर से छेड़खानी करने पर मोटर वाहन अधिनियम का उल्लंघन माना जाएगा। वहीं वाहनों के नंबर प्लेट में स्टाइलिश तरीके से नंबर प्लेट लिखे होने पर कंट्रोल रूम के नंबर नौ एक पाँच तीन नौ सात एक आठ नौ सात पर शिकायत किया जा सकता है। वहीं एच एस आर पी को लगवाने के लिए डीलर पॉइंट से संपर्क किया जा सकता है। Bihari Pehchaan में आज हम बात करेंगे शिवपूजन सहाय के बारे में। शिवपूजन सहाय एक प्रसिद्ध हिंदी उपन्यासकार, कहानीकार, संपादक और पत्रकार थे। इनका जन्म Bihar में ही शाहबाद में हुआ था। इन्हें इनके सराहनीय कार्यों के लिए वर्ष उन्नीस सौ साठ में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में इन्हें भागलपुर विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर ऑफ लेटर्स की मानद उपाधि दी गई थी। ये patna में Bihar राष्ट्रभाषा परिषद के वर्ष उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ उनचास तक निदेशक भी रहे हैं। इनके द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध कृतियों में तूती मैना, देहाती दुनिया, वे दिन वे लोग, मेरा जीवन, ग्राम सुधार आदि शामिल है।
बी पी एस सी शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन के एडमिट से जुड़ा नोटिस जारी। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षक भर्ती के तीसरे चरण की परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इसमें admit card को जारी कर दिया गया है। इसी बीच परीक्षार्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना को जारी किया गया है। इसे बी पी एस सी की आधिकारिक website W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot I N पर जाकर चेक कर सकते हैं। इस नोटिस में कहा गया है कि पंद्रह मार्च तक परीक्षार्थियों के घोषणा पत्र संबंधित केंद्र के केंद्राध्यक्ष को समर्पित करना होगा। दरअसल आयोग ने वेबसाइट पर एक घोषणा पत्र अपलोड किया है, इसे अभ्यर्थियों को भरना है। साथ ही इसमें फोटो चिपकाना है और निर्धारित स्थान पर हिंदी और अंग्रेजी में हस्ताक्षर करना है। वहीं admit card पर रंगीन फोटो को चिपकाना होगा। एग्जाम सेंटर पर आधार कार्ड भी लेकर जाना जरूरी है। Bihar में शपथ पत्र पर होगी जमीन की रजिस्ट्री। Bihar में मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग ने जमीन रजिस्ट्री के लिए शपथ पत्र का फॉर्मेट तैयार किया है। इसमें हाँ या नहीं के जवाब देने होंगे, साथ ही खुद से हस्ताक्षर भी करना होगा। ग्यारह बिंदुओं का इस शपथ पत्र पर जवाब देना होगा। इस, इस नियम को रजिस्ट्री ऑफिस से लागू कर दिया गया है। मालूम हो कि विभाग ने इस नए नियम को इसलिए लागू किया है क्योंकि जमाबंदी के नए नियम को लागू होने के बाद जमीन रजिस्ट्री की प्रक्रिया प्रभावित हो रही थी। वहीं अब शपथ पत्र पर इस जानकारी को देनी होगी कि क्या जमाबंदी आपके नाम पर है या संपत्ति विवरण में कोई त्रुटि तो नहीं है। मालूम हो कि किस फरवरी से पहले तक रजिस्टर्ड दस्तावेज के सुधार में जमाबंदी की जरूरत नहीं है। के के पाठक नियोजित शिक्षकों के डॉक्यूमेंट्स चेक करने में जुटे। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक खुद नियोजित शिक्षकों के डॉक्यूमेंट्स चेक करने में जुट गए हैं। बीते दिन छुट्टी के दिन भी शिक्षा विभाग को खोला गया। इसके अलावा तीस नियोजित शिक्षकों को बुलाया गया। सरकारी छुट्टी के दिन भी शिक्षा विभाग में काम किया गया। वहीं कई नियोजित शिक्षक के डॉक्यूमेंट्स में गड़बड़ी की बात सामने आ सकती है। इसको लेकर शिक्षा विभाग की ओर से जांच की जा रही है। मालूम हो कि अगर किसी शिक्षक का डॉक्यूमेंट्स फर्जी होता है तो उनकी नौकरी चली जाएगी। इसके अलावा उन पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। Bihar में रोजगार मेले में सैकड़ों पदों पर होगी बहाली। Bihar में रोजगार मेले में सैकड़ों पदों पर बहाली होने वाली है। दरभंगा में श्रम संसाधन विभाग की ओर से ग्यारह मार्च को रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। जिले के श्रम भवन परिसर में मेला आयोजित होगा। कॉल सेंटर में कार्य करने के लिए युवाओं को रोजगार दिए जाएंगे। ये मेला ग्यारह मार्च को सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे तक चलेगा। छह सौ सात पदों पर बहाली होगी। इसमें साक्षात्कार के आधार पर युवाओं का चयन होगा। इसके लिए उम्र सीमा अठारह से पैंतीस साल के बीच होनी चाहिए। वहीं जॉब कैंप में शामिल होने के लिए भारत सरकार के N C S portal W W W dot N C S dot G O V dot I N पर निबंधन अनिवार्य है। Bihar में देसी पक्षी को रिंग पहनाने की जाने वजह। Bihar में प्रवासी पक्षियों के सैटेलाइट से निगरानी की जा रही है। वहीं देसी पक्षियों को रिंग पहनाया जा रहा है। दरअसल यहां देसी पक्षियों को पहचान दी जा रही है। राज्य के बर्ड रिंगिंग सेंटर में इस मामले में पहल की है और प्रवासी पक्षियों को रेडियो टैग पहनाकर उन पर भी सैटेलाइट से निगरानी रखी जा रही है। देसी पक्षियों के भटकाव या अनहोनी की दिशा में भी इसका ब्यौरा रिंग के जरिए रखा जा रहा है। इधर इससे लेकर भागलपुर के सुंदरबन में Bihar से पहले बर्ड रिंगिंग सेंटर की शुरुआत हुई है।
Bihar के छह वेटलैंड vaishali, दरभंगा, बेगूसराय, जमुई, katihar और भागलपुर के बी एन एच एस की टीम ने अब तक एक सौ उनचास प्रजाति और कुल दो हजार चौरानवे पक्षियों को रिंग पहनाया है। मालूम हो कि इस रिंग में एक कोड होता है जिसमें पक्षियों का ब्यौरा दर्ज होता है। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे Gandhi Ghat के बारे में। ये घाट patna में गांधी नदी के किनारे बसे कई घाटों में से एक है। इसका नामकरण महात्मा गांधी के नाम पर हुआ था। इस घाट की गंगा आरती देखते बनती है। हर रोज शाम के समय में गंगा आरती के दौरान कई श्रद्धालुओं की भीड़ लगती है। यहाँ पर आकर आप गंगा विहार का आनंद ले सकते हैं। यहाँ से आने वाले पर्यटकों के लिए क्रूज भी चलाया जाता है। यहाँ पर मकर संक्रांति के दौरान पतंग उत्सव का खास आयोजन देखने को मिलता है। यदि आप गंगा विहार का आनंद लेना चाहते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। इग्नू से पढ़ाई करने वालों में महिलाओं की संख्या बयालीस फीसदी। इग्नू से पढ़ाई करने वालों में महिलाओं की संख्या बयालीस फीसदी है। इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा ग्रहण करने वालों में छात्र और छात्राओं के प्रतिशत में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। Bihar के ग्रामीण इलाकों में लगभग बहत्तर फीसदी छात्र और छात्राओं का नामांकन उच्च शिक्षा के लिए किया जाता है। इसमें आधी आबादी यानी महिलाओं की भूमिका अहम है। इधर सबसे अधिक दाखिला ओ बी सी के छात्र और छात्राओं के द्वारा लिया जा रहा है। इग्नू की ओर से डेटा जारी कर इस बात की जानकारी साझा की गई है। बताया जाता है कि इग्नू में अनुसूचित जाति के लोगों का नामांकन करीब बारह प्रतिशत तक है। आर जे डी ने एम एल सी चुनाव के लिए प्रत्याशियों की लिस्ट की जारी। आर जे डी ने एम एल सी चुनाव के लिए प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है। आर जे डी ने प्रत्याशियों की लिस्ट की घोषणा की है। इसमें Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, उर्मिला ठाकुर, अब्दुल बारी सिद्दीकी और फैसल अली का नाम शामिल है। आपको बता दें कि उर्मिला ठाकुर आर जे डी की प्रवक्ता हैं, जबकि फैसल अली राजद के राष्ट्रीय महासचिव हैं। वहीं ग्यारह सीटों के लिए एम एल सी का चुनाव इक्कीस मार्च को होगा। महागठबंधन की ओर से विधान परिषद के चुनाव में पांच उम्मीदवार उतारे गए हैं। भाकपा माले ने अपने कोटे से एकमात्र सीट पर शशि यादव के नाम का ऐलान किया है। वहीं उन्नीस विधायकों वाले कांग्रेस को महागठबंधन की ओर से कोई भी सीट नहीं दी गई। बेस्ट अभिनय के लिए नॉमिनेट हुए Manoj Bajpayee का सेक्टर से मुकाबला। अपने छठे सीजन के साथ क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स वापस आने वाले हैं। नॉमिनेशनल लिस्ट इस अवार्ड सेरेमनी के लिए बुधवार को सामने आ चुके हैं। बेस्ट एक्टर के लिए विक्रांत मैसी को बारहवीं फेल में उनके अभिनय के लिए नॉमिनेट किया गया है। बता दें कि विक्रांत मैसी इस कैटेगरी में Manoj Bajpayee और ममूटी जैसे स्टार्स के साथ कम्पीट करने वाले हैं। आपको बता दें कि ये अवार्ड शो देश भर से साल के सबसे बेस्ट फिल्म, वेब शो और शॉर्ट फिल्मों के लिए के अलावा एक्टर और एक्ट्रेस के लिए होता है, जहां इस मंच पर इन्हें सम्मानित किया जाता है। संसद में Bihar की आवाज उठाने के मामले में जनार्दन सिंह अव्वल। Bihar में लोकसभा चुनाव में मौजूदगी दर्ज करने वाले सांसदों की रिपोर्ट सामने आई है।
इस रिपोर्ट के अनुसार भाजपा के महाराजगंज से सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल ने संसद में तीन सौ बाईस सवाल किए हैं। वहीं मंत्री प्रश्न नहीं करते हैं बल्कि सवालों का जवाब देते हैं। सिवान की कविता देवी और प्रिंस राज के नाम पर दस से पंद्रह प्रश्न दर्ज हैं। इधर लोजपा से सांसद महबूब अली ने आठ सवाल किए हैं। नवादा के चंदन सिंह के नाम पैंसठ सवाल हैं तो चिराग पासवान ने उनहत्तर सवाल किए हैं। भागलपुर के सांसद अजय पांडल के नाम संसद में सबसे कम उपस्थिति दर्ज है, लेकिन उपस्थित दर्ज करने वाले सांसदों को इन्होंने कुछ सवाल पूछने के मामले में पीछे छोड़ दिया है। जानिए प्रदेश के मौसम का हाल। मौसम में बीते कुछ दिनों से कुछ खास बदलाव देखने को नहीं मिल रहे हैं। कड़ी धूप अभी से ही लोगों को गर्मी का एहसास करवा रही है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में अधिकतर जगहों पर आज का अधिकतम तापमान अट्ठाईस से तीस डिग्री रहने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान बारह से चौदह डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। Patna Lucknow Vande Bharat train इस रूट से होकर गुजरेगी। Patna लखनऊ वंदे भारत ट्रेन का सफल ट्रायल हो चुका है। ये ट्रेन patna से डी डी यू वाराणसी, अयोध्या होते हुए लखनऊ तक जाएगी। बताया जाता है कि पी एम नरेंद्र मोदी इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। वहीं से पहले इसका सफल ट्रायल पूरा हो चुका है। वंदे भारत ट्रेन का लोगों ने लखनऊ में स्वागत किया। Patna Lucknow Vande Bharat train Danapur, Ara, Buxar, Pandit Deendayal Upadhyay, Varanasi होकर लखनऊ तक पहुंचेगी। इससे कई लोगों को फायदा पहुंचेगा, लोगों को सफर में आसानी होगी। लोगों की सुविधाओं का खास ख्याल रखते हुए रेलवे ने इस ट्रेन की शुरुआत करने का फैसला लिया है। प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा I T park बनकर हुआ तैयार। दरभंगा के लहेरिया सराय में I T park बनकर तैयार हो गया है। मीडिया में चल रही खबर के मुताबिक मार्च के अंत तक इसे संबंधित विभाग के को सौंप दिया जाएगा। हालांकि अभी तक इसका उद्घाटन नहीं किया गया है। निर्माण एजेंसी के मुताबिक कार्य पूरी तरह से पूर्ण हो चुका है और अभी केवल उद्घाटन के लिए तिथि का निर्धारण करना बाकी है। आपको बता दें कि इस पार्क को तैयार करने में करीब नौ दशमलव दो आठ करोड़ की लागत आई है। इसका नाम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क और इंडिया है। इस पार्क में विदेशी की कई कंपनियां अपना ऑफिस खोलेंगी। बता दें कि ये पार्क प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा I T park है, जिसे पूरी तरह से हाईटेक तरीके से तैयार किया गया है। इसमें आपको कई लग्जरी सुविधाएं देखने को मिलेंगी। अमित शाह आज patna में करेंगे रैली। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज patna में रैली करेंगे। इसको लेकर तैयारी लगभग पूरी की जा चुकी है। केंद्रीय मंत्री आज राजधानी के पालीगंज इलाके में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके लिए केंद्रीय और स्थानीय टीम ने सभा स्थल का मुआयना किया है। इसके अलावा भाजपा के कार्यकर्ताओं में उत्साह देखने को मिल रही है। भाजपा की ओर से दावा किया गया है कि इस रैली में एक लाख से अधिक लोग शामिल होंगे। वहीं जिला प्रशासन की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। पुलिस बल की भारी मात्रा में तैनाती की गई है। सम्राट चौधरी ने राहुल गांधी को लेकर दिया बयान। Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने राहुल गांधी को लेकर बयान दिया है। इन्होंने कहा है कि कांग्रेस के नेता राहुल गांधी कहीं से भी चुनाव लड़े, लेकिन इन्हें विकसित होने की जरूरत है। उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगर देश में किसी को भी सबसे अधिक विकसित होने की जरूरत है तो वो है राहुल गांधी।
कांग्रेस पार्टी अपनी चौथी पीढ़ी को लेकर खड़ी है, साथ ही ये फोर्थ जनरेशन की राजनीति कर रही है। घरेलू गैस सिलेंडर के दाम कम होने पर सम्राट चौधरी ने कहा है कि ये एक ऐतिहासिक फैसला है और पी एम नरेंद्र मोदी हमेशा महिलाओं का सम्मान करते हैं। ये फैसला आने वाले दिनों में मील का पत्थर साबित होगा। सुधाकर सिंह ने सीट शेयरिंग को लेकर दिया बयान। लोकसभा चुनाव के नजदीक आते ही सीट शेयरिंग की चर्चा तेज हो गई है। इसी कड़ी में Bihar सरकार के पूर्व मंत्री और आर जे डी से विधायक सुधाकर सिंह ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार से कभी भी बेहतर उम्मीद की नहीं जा सकती है। नीतीश कुमार चाहते हैं कि उनकी विदाई से पहले नई पीढ़ी राजनीति में स्थापित नहीं हो। ये उनकी मुहिम है और जनता इस बात को अच्छे से समझती है। इस कारण नीतीश कुमार की विदाई तय है। वहीं एम एल सी चुनाव में आर जे डी के द्वारा कांग्रेस को एक भी सीट नहीं देने पर सुधाकर सिंह ने कहा है कि विधान परिषद छोटा पद है। कांग्रेस के नेता अखिलेश सिंह को आर जे डी ने राज्यसभा जाने में सहायता की है। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में दूसरे दिन भी दिखा भारत का दबदबा। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट पांचवें टेस्ट मैच में दूसरे दिन भी भारत का दबदबा देखने को मिला है। दूसरे दिन के खेल खत्म होने तक भारत ने आठ विकेट खोकर चार सौ तिहत्तर रन हासिल किए हैं। भारत की टीम ने इस मैच में अपनी पकड़ को मजबूत कर लिया है। कुलदीप यादव ने सत्ताईस रन बनाया है, जबकि जसप्रीत बुमराह ने उन्नीस रन बनाए हैं। दोनों ने एक सौ आठ गेंद में पैंतालीस रन की साझेदारी खेली है। वहीं शुभमन गिल और रोहित शर्मा ने शानदार शतकीय पारी खेली है। शुभमन गिल ने एक सौ दस रन बनाए हैं। इधर रोहित शर्मा ने एक सौ तीन रन अपने नाम किए हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष दो हज़ार सात में ब्रिटेन में भारतीय डॉक्टरों को भेदभाव वाले प्रवासी नियमों पर कानूनी कामयाबी मिली थी। आज के दिन वर्ष दो हज़ार आठ में गोवा के राज्यपाल एस सी जमीर ने महाराष्ट्र के राज्यपाल का अतिरिक्त कार्यभार ग्रहण किया था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार नौ में तमिलनाडु ने पश्चिम बंगाल की छियासठ रनों से हराकर विजय हजारे ट्रॉफी अपने नाम किए थे। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ पंद्रह में भारत के प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार डॉक्टर नागेंद्र का जन्म हुआ था। आज के दिन प्रसिद्ध बाल साहित्यकार और संपादक हरिकृष्ण देवसरे का वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में जन्म हुआ था। नीट एम डी एस में आज फिर से रजिस्ट्रेशन का मौका। National Board of Examination NEET M D S में आज फिर से रजिस्ट्रेशन का मौका है। ये मौका उन छात्र और छात्राओं के लिए है जिन्होंने अब तक आवेदन का फॉर्म नहीं भरा है। आवेदन करने के लिए आधिकारिक website N B E dot E D U dot I N पर छात्र व छात्राओं को विजिट करना होगा। मालूम हो कि आवेदन की प्रक्रिया ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस को रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक जारी रहेगी। नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन द्वारा तीस जून दो हज़ार चौबीस तक इंटर्नशिप की समय सीमा को बढ़ा दिया गया है। छात्र और छात्राओं को ये भी जानकारी दी गई है कि नीट एम डी एस फॉर्म भरने के बाद किसी भी तरह के बदलाव करने के लिए एप्लीकेशन एडिट विंडो को नहीं खोला जाएगा। देश की बड़ी कंपनी बोट के को फाउंडर को पी एम मोदी ने दिया अवार्ड। देश की बड़ी कंपनी बोट को को फाउंडर अमन गुप्ता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने celebrity creator of the year award से सम्मानित किया है। इस दौरान अमन गुप्ता ने कहा है कि उनका उद्देश्य होगा कि भारत से कोई अच्छा ब्रांड बाहर जाए, साथ ही यहाँ के प्रोडक्ट को लोग खरीदें।
अमन गुप्ता ने कहा कि जब उन्होंने इस कंपनी की शुरुआत की थी तब लोग उन्हें कहते थे कि आपका ब्रांड छोटा है और आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, लेकिन आज बोट कंपनी दुनिया का दूसरा लार्जेस्ट ऑडियो ब्रांड है। वहीं अमन के अलावा Bihar की गायिका मैथिली ठाकुर को पीएम मोदी ने सम्मानित किया है। इन्हें पीएम ने नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड दिया है। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे एमपी और छत्तीसगढ़ के चुनाव को नए सिरे से करवाने की खबर के बारे में। सोशल मीडिया के जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी सही हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में टाइम एक्सप्रेस नाम के एक यूट्यूब चैनल द्वारा फर्जी वीडियो चलाया जा रहा है। इस वीडियो के जरिए ये दावा किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा चुनावों के लिए ई वी एम पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, इसलिए एम पी और छत्तीसगढ़ चुनाव नए सिरे से किए जाएंगे। लेकिन आपको बता दें कि ये खबर पूरी तरह से फर्जी है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा ऐसे कोई आदेश जारी नहीं किए गए हैं। इस खबर को पी आई बी ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स पर शेयर किया है, जहां इसे पूरी तरह से फर्जी बताया गया है। एलोन मस्क के एक्स प्लेटफॉर्म पर रोल आउट हुआ ये feature. Social media platform X पर एलोन मस्क द्वारा एक नए फीचर को रोल आउट किया गया है। इस फीचर का नाम आर्टिकल्स है। बता दें कि इस फीचर के जरिए लोग लॉन्ग फॉर्म कंटेंट शेयर कर सकते हैं। अब जिन भी यूजर्स के पास प्रीमियम है वे अब इन प्लेटफॉर्म पर स्टाइलिश टेक्स्ट, इमेज और वीडियो कंटेंट शेयर कर सकते हैं। इसके साथ ही आप फोटो, वीडियो, पोस्ट और जी I F आदि भी शेयर कर सकेंगे। साथ ही टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के लिए heading, sub head, bold, italic, bullet number और लिस्ट आदि का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बी पी एस सी, Bihar पुलिस दरोगा समेत एस एस सी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, भारत में किस तिथि को जन औषधि दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है चार मार्च को, ऑप्शन बी है पांच मार्च को, ऑप्शन सी है छह मार्च को, ऑप्शन डी है सात मार्च को। इसका सही उत्तर है सात मार्च को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा चौरानवे कलाकारों को वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है पद्मश्री, ऑप्शन बी है कलाकार पुरस्कार, ऑप्शन सी है संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है अयोध्या, ऑप्शन बी है कोलकाता, ऑप्शन सी है प्रयागराज, ऑप्शन डी है दिल्ली। इसका सही उत्तर है कोलकाता। Bihar में तीर्थ स्थल विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है राजगीर, ऑप्शन बी है nalanda, ऑप्शन सी है गया, ऑप्शन डी है patna.
इसका सही उत्तर है गया। nalanda विश्वविद्यालय की पहचान सबसे पहले किसने की थी? ऑप्शन ए है अलेक्जेंडर कनिंघम ने, ऑप्शन बी है स्पूनर ने, ऑप्शन सी है मार्टिमर व्हीलर ने, ऑप्शन डी है विलियम्स जोन्स ने। इसका सही उत्तर है अलेक्जेंडर कनिंघम ने। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है राजेश कुमार मांझी, राम प्रजापति, सुकुमार सिंह बादल, राजकिशोर महतो, गायत्री कुमारी, राजीव कुमार, विद्या सागर, अतीक खान, रिंकू कुमारी, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद जाकिर हुसैन, कोनर शर्मा, पंकज कुमार दास, मोतीलाल कुमार, रविशंकर, वेद प्रकाश। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में कांग्रेस पार्टी की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।